बनाया और यहाँ से प्राइस ऊपर गई, फिर से नीचे आई, फिर से इसी डिमांड जोन में प्राइस आते ही ऊपर गई। तो ये सबसे पहला सीक्रेट है हमारा।
Ain't a motherfucker pimp and all these niggas be jocking me. Pimpin' to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me.
So hello everyone, इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे secrets देने वाला हूँ प्राइस एक्शन के बारे में जिसके हेल्प से आपकी Trading Journey पूरी तरीके से चेंज हो सकती है। एटलीस्ट मेरी तो हुई थी, तो I hope आपकी भी चेंज हो जाएगी। सो, सबसे पहला सीक्रेट है सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस को लेके। सो, हम सबको पता है कि सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस हम कैसे मार्क करते हैं। सो बेसिकली जिनको नहीं पता, यहाँ पे ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन वाला टूल है इसको हम ऐसे जगहों पे लगाते हैं जहाँ पे हमें कुछ बड़े से मूव्स दिखे हो। फॉर एग्जांपल यहाँ से प्राइस नीचे गई थी मल्टीपल टाइम्स, यहाँ पे एक बार प्राइस नीचे गई, सेकेंड टाइम यहाँ से फिर से नीचे गई। तो नॉर्मली लोग क्या करते हैं, इस लेवल को ऐसे मार्क करते हैं यहाँ पे और इसको एज अ रेसिस्टेंस की तरह मार्क करते हैं। जब प्राइस फिर से यहाँ पे आएगी और अगर यहाँ से रिजेक्शन ले रही होगी प्राइस, तो यहाँ पे लोग शॉर्ट वाला ट्रेड प्लान करते हैं। अगर इसको प्राइस यहाँ से ब्रेक करती है तो हम इसे ब्रेकआउट बोलते हैं, राइट। तो ये है नॉर्मल जो ट्रेडर्स करते हैं और पहले करते थे, बट आज के टाइम पे ये काम नहीं करता क्योंकि अभी के टाइम पे बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस इसको एज अ फेक आउट की तरह यूज़ करते हैं उनकी लिक्विडिटी को यूज़ करने के लिए, राइट। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे यहाँ पे प्राइस बहुत बार ऊपर गई है, तो यहाँ पे लोग इसको एज अ सपोर्ट की तरह मार्क करेंगे। यहाँ पे एक दो बार प्राइस ऊपर नीचे गई है, सो यहाँ पे एक रेसिस्टेंस हम मार्क कर सकते हैं, बट हम ऐसा नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, और, और एक इस चीज़ का सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस इस तरीके से मार्क करने का और एक प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ पे यहाँ पे फॉर एग्जांपल एक रेसिस्टेंस मिल सकता है, एक यहाँ पे एक रेसिस्टेंस हो सकता है, एक यहाँ पे एक सपोर्ट हो सकता है, एक यहाँ पे एक सपोर्ट हो सकता है, एक यहाँ पे सपोर्ट हो सकता है। तो इस तरीके से बहुत सारे सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस हम मार्क कर सकते हैं जो कि कई बार बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो सकता है। तो इसलिए हमें फिल्टर आउट करने हैं कुछ ऐसे जोन्स जहाँ से प्राइस ने एक बड़ा मूवमेंट दिया था। तो यही है सबसे पहला सीक्रेट प्राइस एक्शन का, जो कि ये है कि सबसे पहले तो हमें लाइंस नहीं मार्क करना है, हमें मार्क करने हैं जोन्स। ओके, तो ये जो लाइन वाला टूल है इसको तो आप यूज़ नहीं करोगे, आप यूज़ करोगे यहाँ पे इस टूल को, रेक्टेंगल को, और इसके दम पे आप यहाँ पे जोन्स मार्क करोगे। और कौन से जोन्स मार्क करोगे, जहाँ से आपको एक बड़ा सा मूवमेंट दिखाता, बहुत कम टाइम में एक शार्प मूव आपको दिखाता। फॉर मैं आपको दिखाऊंगा एग्जाम्पल के साथ। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे दिख रहा है ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला जो स्पॉट है ट्वेंटी फिफ्थ जून वाला। इसके बाद क्या हुआ, ट्वेंटी सिक्स जून को रिलायंस ने फोर परसेंट से ज़्यादा का मूव दिया था ऊपर के साइड। उसके बाद क्या हुआ, फिर से वन परसेंट का मूव दिया और यहाँ पे उसके बाद फिर से टू परसेंट का मूव दिया। यानी टोटल अगर मैं आपको दिखाऊँ Twenty six twenty six जून से लेके तीन दिन में, ऑलमोस्ट तीन दिन में प्राइस गई एट परसेंट से भी ज़्यादा ऊपर। तो आप खुद का लॉजिक लगाइए, क्या ये रिटेलर्स कर सकते हैं क्या? नहीं, राइट। इसके पीछे किसी इंस्टीट्यूशन का हाथ है, राइट। सो इसी के दम पे हम अपने जोन्स को मार्क करेंगे और इसको हम आप सपोर्ट का नाम दो या डिमांड का नाम दो, जो भी दान देना है आप दे दो। मैं इसको डिमांड जोन यूजुअली बोलता हूँ। सो मैं कैसे मार्क करूँगा, मैं यहाँ पे इस वाले टूल पे जाऊँगा, रेक्टेंगल को, यहाँ पे मैंने स्टार स्टार मार्क करके रख दिया है, राइट। तो मैं इसको यहाँ पे इस तरीके से मार्क करूँगा मेरा डिमांड जोन, ये होगा मेरा डिमांड जोन, राइट। क्यों क्यों? क्योंकि यहाँ से प्राइस बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा ऊपर गई थी, राइट। देखो यहाँ से भी ऊपर गई थी, बट ये एक स्लो मूवमेंट था, राइट। यहाँ से भी प्राइस ऊपर गई थी, बट ये थोड़ा सा स्लो था। बट ये वाला मूवमेंट देखो, ये कोई भी इंसान इजीली ट्रैक कर सकता है, इजीली दिख सकता है ये, राइट। तो यहाँ से प्राइस बहुत कम टाइम में बहुत ज़्यादा ऊपर शूट अप हुई थी, राइट। तो इसको मैं as a demand zone mark करूंगा और आप देख सकते हो आगे क्या हुआ। फिर उसके बाद जैसी प्राइस हमारे डिमांड जोन में एंटर हुई, यहाँ से फिर से थोड़ी ऊपर गई और यहाँ पे काइंड ऑफ एक डब्ल्यू पैटर्न बनाया और यहाँ से प्राइस ऊपर गई, फिर से नीचे आई, फिर से इसी डिमांड जोन में प्राइस आते ही ऊपर गई। तो ये सबसे पहला सीक्रेट है हमारा कि हम सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस को थोड़ा और अच्छे से यूज़ करेंगे, थोड़ा एडवांस लेवल पे यूज़ करेंगे। कैसे? ऐसे स्पॉट्स आइडेंटिफाई करेंगे जहाँ पे हमें एक बड़ा सा मूव दिखा हो, ऊपर के साइड पे या फिर नीचे के साइड पे। अब यहाँ पे मुझे और एक जोन दिख रहा है, आप मुझे बताइए ये वाला जो स्पॉट है एटीन्थ जुलाई वाला, उसके बाद क्या हुआ, प्राइस गई टू परसेंट नीचे, उसके बाद सीधा गैप डाउन प्राइस खुली माइनस थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। यहाँ पे आपको दिख सकता है, यहाँ पे मैं जो मूव्स बता रहा हूँ वो आप यहाँ पे देख सकते हो। सबसे पहला मूव था डाउन साइड की तरफ टू परसेंट का ऑलमोस्ट, फिर उसके बाद गैप डाउन खुल के सीधा थ्री पॉइंट फाइव परसेंट, उसके बाद और एक minus zero point eight five percent का, यानी यहाँ से प्राइस इस वाले स्पॉट से प्राइस ऑलमोस्ट इतना नीचे गई है, यानी सेवन पॉइंट टू फाइव परसेंट, वो भी सिर्फ तीन दिनों में, राइट। सो तीन दिनों में इतना प्राइस नीचे कैसे जा सकती है? किसी बड़े इंस्टीट्यूशन ने सेल किया होगा या फिर कुछ नेगेटिव न्यूज़ आई होगी, राइट। सो यहाँ पे इसके पीछे का लॉजिक यही है कि यहाँ पे कुछ पेंडिंग ऑर्डर्स होते हैं बड़े लोगों के जो कि फुलफिल होते हैं। अगर इसके बारे में आपको एक डिटेल में वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट में बताना, और अगर इस वीडियो पे मुझे हंड्रेड से ज़्यादा लाइक्स मिलते हैं तो मैं एक पूरा फ्री कोर्स बना दूंगा डिमांड एंड सप्लाई जोन्स पे, ओके। उसमें मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि कैसे demand and supply zones mark किए जाते हैं, कहाँ पे स्टॉप लॉस प्लेस किया जाता है, कहाँ पे टारगेट प्लेस किया जाता है। और ट्रस्ट मी, इसके दम पे अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करोगे तो आप बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो, क्योंकि ये जो स्ट्रैटेजी है इसमें हम यूज़ करते हैं institutional price action. Okay, so यहाँ पे मैं बस ऊपर ऊपर से टच कर रहा हूँ। So let's get back to the topic. इसमें यहाँ पे प्राइस नीचे गई बहुत कम टाइम में, बहुत ज़्यादा, राइट। तो मैं यहाँ पे इसको as a supply zone mark करूँगा कुछ इस तरीके से, राइट। ये है मेरा सप्लाई जोन। क्यों? क्योंकि यहाँ से प्राइस स्टार्ट हुई थी नीचे जाना, राइट। तो इसको मैं मार्क करूँगा एज अ सप्लाई जोन और एज अ रेसिस्टेंस, राइट। ये है नीचे मेरा डिमांड, ये है मेरा सप्लाई। अगर अब प्राइस यहाँ पे एंटर करती है और यहाँ पे जाके अगर मुझे कुछ एक्स्ट्रा कंफर्मेशन मिलते हैं, जैसे कि एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल या फिर बेरिश एनगल्फिंग कैंडल, जो कि नॉर्मल कैंडलस्टिक पैटर्न्स होते हैं बेरिश वाले, अगर वो मुझे यहाँ पे दिखते हैं तो मैं यहाँ पे एक शॉर्ट ट्रेड प्लान कर सकता हूँ। अगेन, अगर आपको डिटेल में सीखना है कि कैसे डिमांड एंड सप्लाई के दम पे हम ट्रेड कर सकते हैं तो नीचे कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताना, ओके। और एक एग्जांपल आपको बताता हूँ टाटा मोटर्स में, जो कि हाल ही में हुआ था। टाटा मोटर्स में आप जैसे कि देख सकते हो, ये वाला जो स्पॉट है, पहले वाले ड्राइंग्स में अपने डिलीट कर देता हूँ, या ये वाला जो स्पॉट है यहाँ पे, यहाँ पे देखो ट्वेंटी फोर्थ जुलाई को क्या हुआ, टू पॉइंट फाइव परसेंट से प्राइस ऊपर गई। उसके बाद क्या हुआ, ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई को फिर से six point one five percent से प्राइस ऊपर गई। तो यहाँ पे कंटिन्यूस ग्रीन कैंडल्स बने थे और यहाँ पे ऑलमोस्ट सात दिनों में टाटा मोटर्स ने सिक्सटीन परसेंट का मूव दिया था, राइट। सो ये जो मूव है इतना बड़ा इतने कम समय में, ये नॉर्मल रिटेलर्स का काम नहीं है। इसमें किसी इंस्टीट्यूशन ने प्राइस को पुश किया है या फिर एक पॉजिटिव न्यूज़ आई थी टाटा मोटर्स के बारे में, इसलिए प्राइस इतना ऊपर गया, राइट। तो मैं क्या करूँगा, सिंपली इसको, इस जोन को मैं यहाँ पे मार्क करूँगा इस तरीके से, राइट। ये क्या होगा मेरा डिमांड जोन या supply zone, demand zone, demand zone या फिर सपोर्ट। अगर आपको सपोर्ट बोलना है तो सपोर्ट आप बोल दे, ओके। क्या हुआ, प्राइस ऊपर गई, फिर से नीचे आई। एग्जैक्टली हमने जो डिमांड जोन मार्क किया था उसमें प्राइस ने एंटर किया और फिर से ऊपर गई, राइट। तो कुछ इस तरीके से हम डिमांड या फिर सप्लाई या फिर सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस का यूज करके हम ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अगर यहाँ पे अगर मैं फिर से जाऊँ, मुझे यहाँ पे एक सप्लाई जोन दिख रहा है, राइट। ये क्यों है मेरा एक सप्लाई जोन? क्योंकि यहाँ से प्राइस ने एक शार्प नीचे की तरफ मूव दिया था, ओके। फिर से अगर मैं प्राइस यहाँ पे आने का वेट करूँगा, जैसे ही प्राइस यहाँ पे आएगी मैं यहाँ पे एक शॉर्ट ट्रेड प्लान कर सकता हूँ, राइट। अगर मैं पीछे जाऊँ, कुछ और एग्जाम्पल्स बताऊँ तो ये एक है, यहाँ पे प्राइस ने लगातार तीन चार दिन प्राइस गिरी, इतना बड़ा मूव आया था बहुत कम टाइम में, तो मैं इसको एज अ सप्लाई जोन की तरह मार्क करूँगा, राइट। यहाँ पे प्राइस आई और फिर नीचे गई, राइट। हालाँकि इतनी नीचे नहीं गई, बट फिर भी एक डाउन साइड वाला मूव हमें दिखाई दिया था, क्योंकि ये हमारा एक प्रॉपर रेसिस्टेंस वाला जोन था। अगर एक सपोर्ट जोन में ढूँढने की ट्राई करूँ तो ये देखो यहाँ पे यहाँ पे ये जो मूव आया था, एक दिन में प्राइस ने ऑलमोस्ट 6.5% का मूव दिया था, राइट। तो मैं क्या करूँगा, मैं इसे एज अ डिमांड जोन की तरह मार्क करूँगा, राइट। क्या हुआ, प्राइस यहाँ पे आई, प्राइस फिर से ऊपर गई, फिर से नीचे आई, फिर से ऊपर गई। तो कुछ इस तरीके से डिमांड एंड सप्लाई जोन्स काम करते हैं मार्केट में। तो ये था हमारा पहला सीक्रेट। सेकेंड सीक्रेट मैं आपको बताऊंगा, उसको बोलते हैं कैंडलस्टिक पैटर्न्स को एक एक्स्ट्रा कंफर्मेशन के साथ यूज करना। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक बुलिश एनगल्फिंग या फिर इसको बुलिश पिन बार बोले, जो आपको नाम देना है दे दीजिए। अगर ये दिखा तो ब्लाइंडली एक ट्रेड ले लेते हैं। आपको ऐसा नहीं करना है, आपको आपके पास एक एक्स्ट्रा कंफर्मेशन होना चाहिए, जैसे कि डिमांड एंड सप्लाई जोन का या फिर किसी इंडिकेटर का। अगर मैं किसी इंडिकेटर को प्लॉट करूँ, मेरा फेवरेट है सुपर ट्रेंड, ओके, यहाँ पे आपको मिल जाएगा सुपर ट्रेंड का। तो सुपर ट्रेंड में एक मैंने जो एक चीज़ देखी है वो ये है कि जैसे ही फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो, एक हैमर कैंडल यहाँ पे दिखी थी, प्रॉपर हैमर कैंडल आपको मिली थी, राइट, यहाँ पे। बट आप सिर्फ एक हैमर हैमर कैंडल के बेसिस पे आप ट्रेड नहीं लोगे। आप क्या करोगे, आपके पास एक एक्स्ट्रा कंफर्मेशन होना चाहिए, जैसे कि सुपर ट्रेंड का। अब देखो यहाँ पे सुपर ट्रेंड ग्रीन था, राइट, यहाँ पे सुपर ट्रेंड ग्रीन था। सुपर ट्रेंड ग्रीन होने पे हमें हमें क्या पता चलता है कि प्राइस अभी बुलिश है। अब इसके साथ जैसे ही सुपर ट्रेंड के आसपास अगर मुझे बुलिशनेस दिखाई देती है, जैसे कि एक हैमर कैंडल के फॉर्म में, मैं यहाँ पे एक ट्रेड ले सकता हूँ, ओके। तो यहाँ पे एक प्रॉपर ट्रेड था। फिर जैसे ही इसका उल्टा अगर मैं देख लूँ तो रेड वाले के आसपास अगर मुझे inverted hammer candle kind of दिखाई देती है तो मैं यहाँ पे एक शॉर्ट ट्रेड प्लान कर सकता हूँ। यहाँ पे देखो फिर से एक एग्जाम्पल है हमारे पास, ग्रीन कैंडल की, ग्रीन सुपर ट्रेंड के आसपास अगर मुझे हैमर कैंडल दिखती है तो मैं यहाँ पे एक लॉन्ग ट्रेड प्लान कर सकता हूँ। यहाँ पे देखो रेड वाले के यहाँ पे मुझे जैसी एक inverted red candle, inverted hammer दिखी, मैं यहाँ पे एक शॉर्ट ट्रेड प्लान कर सकता था, राइट। सो ये है मेरा दूसरा सीक्रेट, जो कि है ब्लाइंडली कैंडलस्टिक पैटर्न्स को फॉलो ना करे, एक एक्स्ट्रा कंफर्मेशन आपके पास होना चाहिए, सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस के फॉर्म में हो सकता है वो, या फिर इंडिकेटर्स के फॉर्म में हो सकता है वो, ओके। ये था मेरा सेकंड सीक्रेट। अब इसके आगे के सीक्रेट्स अगर आपको चाहिए तो नीचे कमेंट में बोलिए, मैं इसके ऊपर एक पार्ट टू ज़रूर लाऊंगा, okay. So this was Vinayak Gurav signing off, bye bye.